Hello students, welcome to AffairsCloud. My name is Vikas Rana. Students, हम best of the best current affairs provide करते हैं। आप हमारी एप्लीकेशन कैरियर क्लाउड को जाके चेक कर सकते हैं, जहां पर आप इजीली आपको वेरियस कोर्सेज देखने को मिलेंगे, क्विजेज अटेम्प्ट करने को मिलेंगी, पीडीएफ्स मिलेंगी, जो कि आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली हैं। हमारा जो सेशन है, हमारा जो कोर्सेज है, ये क्यों टॉप नॉच रहते हैं? क्योंकि जो हमारी एप्लीकेशंस हैं, हम यहाँ को वेराइटी ऑफ क्वेश्चंस प्रोवाइड करते हैं, वेराइटी ऑफ नोट्स प्रोवाइड करते हैं, जहाँ पर आपको कंटेंट मिलेगा both Hindi as well as English में। आपको क्या करना है, हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है गूगल ऐप स्टोर से, जो कि आप इजीली कैरियर्स क्लाउड के नाम से सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं। And once you have downloaded, आपको लॉगिन करना पड़ेगा with your Gmail ID. And login करने के बाद आपको हमारे जो भी कोर्सेज हैं वो यहाँ पर आपको सारे देखने को मिलेंगे। जो भी आपको क्विज अटेम्प्ट करनी है वो देखने को मिलेगी, आपको ई बुक्स मिलेंगी, यहाँ पर पाथ मिलेंगे आपको। एंड जैसे मैंने आपको बताया, हम डेली बेसिस पे, वीकली बेसिस पे और मंथली बेसिस पे current affairs अपलोड करते हैं, both in Hindi as well as English language. यहां पर आप देखेंगे जो डेली बेसिस पे आपको नोट्स प्रोवाइड किए जाएंगे, फिर आप यूट्यूब पे वीडियो देख सकते हैं, उसके बाद आप आके इस एप्लीकेशन पे क्विज अटेम्प्ट कर सकते हैं डेली बेसिस पे, जो कि बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाले है। सिमिलरली वीकली बेसिस पे भी आप ये करेंगे, जो current affairs हैं उसकी आपको पीडीएफ मिलेगी एंड आप क्विज अटेम्प्ट कर सकते हैं वीकली बेसिस पे भी, जो कि आपकी प्रिपरेशन को एक स्टेप आगे लेके जाएगा। एंड फिर ऐसे ही जो मंथली बेसिस पे आपको हंड्रेड क्वेश्चंस की इंपॉर्टेंट पीडीएफ मिलेगी, वो आप रिविजन के लिए एक बहुत अच्छा सोर्स रहेगा आप सभी स्टूडेंट्स के लिए जो गवर्नमेंट एग्जाम एस्पिरेंट्स हैं। इसी के साथ साथ आप देखेंगे हम बैंकिंग और इकोनॉमी के current affairs प्रोवाइड करते हैं आपको, हम state wise current affairs provide करते हैं, चाहे वो उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, त्रिपुरा, तेलंगाना, कोई भी स्टेट हो। नॉट जस्ट दिस फ्रेंड्स, इसी के साथ साथ देखेंगे हम आपको टॉपिक वाइज current affairs भी प्रोवाइड करते हैं और ये टॉपिक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। टॉपिक्स देखें तो जैसे important days, national affairs, international affairs, sports, defence, science and technology, apps and web portals, name the topic और आपको उस टॉपिक के यहाँ पे current affairs देखने को मिलेंगे। जो भी गवर्नमेंट स्कीम्स लॉन्च की जाती हैं, जो भी एमओयू साइंस किए जाते हैं, जो भी इंडेक्सेस एंड रिपोर्ट्स आती हैं, वो सारी हमारे द्वारा कवर की जाती हैं, ताकि स्टूडेंट को one of the best experience मिल सके current affairs का।
फ्रेंड्स, ये हमारी वीडियो थी, आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप टेलीग्राम चैनल पे जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है या तो पेमेंट में या हमारे कोर्सेज के साथ, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं एट द नंबर seven six double seven triple three eight six two, या फिर आप हमारी मेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं एंड I will make sure कि आपकी जो प्रॉब्लम है उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व किया जाए। इसी के साथ साथ आप हमारे इंस्टाग्राम हैंडल AffairsCloud underscore official को फॉलो कर सकते हैं। कोड और याद रखना वो है विकास टेन। अगर आपको दस परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो आप विकास टेन का कोड यूज कर सकते हैं, आपको क्रैक टेन के अलावा दस परसेंट का डिस्काउंट यहाँ पे मिलेगा।
और इसी के साथ साथ अगर आपको कोई भी इश्यू आ रहा है हमारी एप्लीकेशन से रिलेटेड, वेबसाइट से रिलेटेड, या आपका कोर्स परचेज नहीं हो रहा, या आपका कोर्स परचेज हो गया, पैसे कट गए हैं, या कोई भी इशू आ रहा है, तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं at the number nine six double seven double three three eight six two, या फिर आप मेल कर सकते हैं support at the rate of affairs cloud dot com पे। एंड I make sure हमारा रिप्रेजेंटेटिव आपको जल्दी से जल्दी आपको रीच करेगा एंड आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा।
हेलो एवरीवन, तो आज की वीडियो में हम third week of October month के इंपॉर्टेंट current affairs डिस्कस करेंगे। काफ़ी हेल्पफुल सेशन रहेगा, तो एंड तक बने रहिए, काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। चलिए स्टार्ट करें। Kerala Kerala became the first state to have hallmarking centres in all the district. Kerala state के हर डिस्ट्रिक्ट में यहाँ पर आपको हॉल मार्किंग सेंटर्स देखने को मिलेंगे। और हॉल मार्किंग सेंटर्स क्या होते हैं? ये गोल्ड की प्योरिटी को यहाँ पे बताने के लिए। नेक्स्ट, आरसीएस उड़ान स्कीम को अभी कितने साल पूरे हो गए हैं? तो इनको छः साल यहाँ पर पूरे हो गए हैं for the RCS Udan scheme. तो कितने? छः साल। Next, one nation one election website को अभी लॉन्च किया गया। कब लॉन्च किया गया? During the high level committee second meeting के दौरान। ये जो हाई लेवल कमेटी की जो मीटिंग है ये हुई थी, इसकी सेकंड मीटिंग हुई थी, इसके दौरान वेबसाइट लॉन्च की गई। और ये जो हाई लेवल कमेटी है इसको चेयर कौन कर रहे हैं? वो है रामनाथ कोविंद जी। आप इनको यहाँ पिक्चर में भी देख सकते हैं। नेक्स्ट आ जाता है फिर Mirae Asset Financial Group has promoted Swarup Mohanty as their vice chairperson. तो इनके ये नए वाइस चेयरपर्सन बन गए हैं। नेक्स्ट, इंडियन आर्मी, इनको अभी एक वर्टिकल विंड टनल ट्रेन करने के लिए मिली है इनकी स्पेशल फोर्सेस को, जिसके नीचे यहाँ पे हाई स्पीड फेंस देखने को मिलेंगे। एंड वर्टिकली यहाँ पे आप जैसे पिक्चर में देख सकते हैं, ये यहाँ पे एक्सरसाइज अपनी कर पाएंगे, अपने एक्सपीरियंस ले एक्सपीरियंस ले पाएंगे एंड यहाँ पे खुद को ट्रेन कर पाएंगे। Next, global media and information literacy week कब ऑब्जर्व करते हैं हम इसको? तो 24 से लेके 31 अक्टूबर तक ऑब्जर्व किया जाता है global media and information literacy week. चलिए अब एमसीक्यू क्वेश्चंस पे चलते हैं कुछ। पहला कह रहा है which among the following is correct with respect to the Forbes hundred Forbes India's hundred rich list 2023 जो अक्टूबर में रिलीज की गई। इसमें से अगर ऑप्शन ए बी सी देखें तो ऑप्शन ए सही है आपका बिल्कुल, और ऑप्शन सी सही है, बी यहाँ पर गलत हो जाता है। ऑप्शन ए कह रहा है मुकेश अंबानी जो कि चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर है रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के, इन्होंने इस फोर्ब्स इंडिया 100 रिच लिस्ट को टॉप किया। इनकी नेट वैल्यूएशन रहेगी 92 billion dollar. And second position पे आ जाते हैं गौतम अडानी ऑफ अडानी एंटरप्राइज, इनकी नेटवर्थ रहेगी 68 बिलियन डॉलर। सी ऑप्शन कह रहे हैं निखिल कामत जो कि को फाउंडर हैं ज़ेरोधा के, ये एक ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है, ये यंगेस्ट बिलियनर बन गए at the age of 37 and has been ranked fortieth position along with his brother Nitin Kamath जो कि 44 ईयर्स के हैं, एंड इनकी नेटवर्थ रहेगी 5.5 बिलियन डॉलर। बी ऑप्शन क्या कह रहा है, Rekha Jhunjhunwala of Titan company is the India's richest women. तो नहीं, यहाँ पे करेक्ट करेंगे, रेखन झुंझुनवाला नहीं है, वो कौन है? सावित्री, सावित्री जिंदल जो कि ओपी जिंदल ग्रुप की
ओपी जिंदल ग्रुप से बिलोंग करती हैं, राइट। ये यहाँ पर इंडिया की रिचेस्ट वीमेन बनी with the net worth of 24 billion dollar. तो यहाँ पे ऑप्शन बी अब ठीक हो गया, पहले गलत था। Moving on, who has been awarded with the best central bank award 2023 for being ranked A plus in the global finance central bank report card. तो इस रिपोर्ट कार्ड में ए प्लस यहाँ पर ग्रेड आने वाला व्यक्ति कौन बने हैं? वो बने हैं शक्तिकांत दास जी। ये गवर्नर हैं कहाँ के? आरबीआई के। एंड इनको अभी ए प्लस रेटिंग मिली फॉर बिकॉज ये यहाँ पे जिस तरीके से फाइनेंस को यहाँ पे मैनेज कर रहे हैं, जिस तरीके से यहाँ पे इकोनॉमी को मैनेज किया जा रहा है, जो जो स्टेप्स लिए जा रहे हैं, उसको ध्यान में रखते हुए यहाँ पे ए प्लस रैंक दी गई। ए से लेके एफ तक की यहाँ पे रैंकिंग थी और यहाँ पर शक्तिकांत दास जी को ए प्लस की रैंकिंग मिली है। नेक्स्ट, डैनियल नोबाओ, ये अभी यंगेस्ट प्रेसिडेंट बने हैं किस कंट्री के? तो इक्वाडोर के यहाँ पे याद रखेंगे कि ये यंगेस्ट प्रेसिडेंट बने हैं। 35 साल के ये बिजनेसमैन है जिनको अभी यहाँ पे प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया है इक्वाडोर का। Next, who has been recently elected as the 42nd Prime Minister of New Zealand? New Zealand के 42nd प्राइम मिनिस्टर कौन अपॉइंट किए गए हैं? वो है क्रिस्टोफर लक्सन। क्रिस्टोफर लक्सन ये कौन से बने हैं? 42nd। अगर पूछा जाए 41st प्राइम मिनिस्टर कौन है, कौन थे न्यूजीलैंड के, वो है क्रिस हिपकिंस। अगर ऐसे ही क्वेश्चन पूछा जाए कि क्रिस्टोफर लक्सन किनको रिप्लेस करेंगे, तो वो रिप्लेस करेंगे क्रिस हिपकिंस को to be the new prime minister of New Zealand. Next, name the Indian cricketer जिनको अपॉइंट किया गया brand ambassador of Puma India. Puma India का ब्रांड एम्बेसडर अभी किनको अपॉइंट किया गया, कौन से प्लेयर हैं वो? वो है मोहम्मद शमी अहमद, करेक्ट। ये राइट आर्म फास्ट बॉलर है और इनको यहाँ पे प्यूमा इंडिया का भी ब्रांड एम्बेसडर अपॉइंट किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट, नेम द स्पेसक्राफ्ट जिसको अभी रिसेंटली लॉन्च किया नासा के द्वारा। ये किस लिए लॉन्च किया गया था? To an interplanetary transfer orbit by using SpaceX Falcon 9 heavy rocket from Florida USA. Study करने के लिए, रिसर्च करने के लिए इसको लॉन्च किया गया था। नासा का ये रॉकेट रहेगा। पूछा जा रहा है क्या नाम है इसका, तो ये साइक स्पेसक्राफ्ट है, नॉट रॉकेट। साइक किस, क्या स्पेसक्राफ्ट का नाम पूछा गया ना, नॉट रॉकेट का। रॉकेट तो कौन सा हो गया, फैल्कन हैवी। स्पेसक्राफ्ट पूछा जाए तो साइक स्पेसक्राफ्ट का नाम है, ये नाम रहेगा इस स्पेसक्राफ्ट का जिसको भी लॉन्च किया गया था, ठीक है। और ये कहाँ पे जाएगा? साइक, ये एक एस्ट्रॉयड है, उस पे जाएगा, उस पे ऊपर रिसर्च करने के लिए, एंड वहाँ से फिर सैंपल्स भी ये लेके वापस आएगा, ठीक है। और ये जो आपका साइक एस्ट्रॉयड है ये कहाँ पर रिवॉल्व कर रहा है अभी? सन एंड मार्स की ऑर्बिट के बीच में ये रिवॉल्व कर रहा है।
नेक्स्ट, नेक्स्ट बात करते हैं अभी Padma Bhushan awardee and eleventh chief election commissioner of India doctor Manohar Singh Gill, इनका निधन हो गया है। पूछा जा रहा है इनको पद्मा विभूषण से सम्मानित किया गया था, तो कब इनको पद्मा विभूषण से सम्मानित किया गया था, किस साल में? तो सन 2000 में यहाँ पर Padma Vibhushan awardee for civil service doctor Manohar Singh Gill ji को यहाँ पे सम्मानित किया गया था 2000 में। और याद रखेंगे मनोहर सिंह गिल जी ही इलेवेंथ चीफ इलेक्शन कमिश्नर बने थे इंडिया के। नेक्स्ट, नेक्स्ट है मराती अतिसारी, ये फॉर्मर प्रेसिडेंट है डैश कंट्री के, जिनको नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था 2008 में, उनका निधन हो गया है। तो मराती अतिसारी ये फॉर्मर प्रेसिडेंट कहाँ के? फिनलैंड, राइट। एंड इनका भी निधन हो गया at the age of 86, कहाँ पर? हेलसिंकी, फिनलैंड में, राइट। मार्क करके चलेंगे। और इसी के साथ साथ याद रखेंगे इनको नोबेल पीस प्राइज से सम्मानित किया गया था, कब करा गया था? 2000। कौन से सन में इनको नोबेल पीस प्राइज से सम्मानित किया गया था, ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट बनता है। तो 2008 में इनको नोबेल पीस प्राइज से सम्मानित किया गया था। मराती अतिहसारी ये कहाँ से हैं? फिनलैंड से। Next, dash became the second country after Bangladesh to eliminate lymphatic filariasis in 2023। Lymphatic filariasis ये आपकी एक डिजीज़ है, करेक्ट। ये आपकी पूछा जा रहा है सबसे पहले जो जिस कंट्री ने एलिमिनेट किया इसको वो है बांग्लादेश। फिर पूछा जा रहा है इसके बाद वो सेकंड कंट्री कौन सी बनी है, वो है लाओ पीपल्स डेमोक्रेटिक रिपब्लिक। ये वो सेकंड कंट्री बन गई जिन्होंने अभी रिसेंटली लिम्फेटिक फ्लेरोसिस को अभी ख़त्म कर दिया अपने कंट्री से। Next, who is the present president of European Union? European Union की जो प्रेजेंट करंट प्रेसिडेंट है वो कौन है? Ursula von der Leyen, correct. Current की जो प्रेसिडेंट है वो ये है। Next, according to the fifteenth annual Mercer C F A Institute global pension index, यह भी अक्टूबर 2023 में रिलीज़ की गई। और यहाँ पे पूछा जा रहा है कि इंडिया की क्या रैंक रहेगी out of 47 countries while dash has top the list. तो पंद्रहवीं annual Mercer C F A Institute global pension index में इंडिया की क्या रैंक रहेगी? तो इंडिया की यहाँ पर रैंक है forty fifth out of 47 countries. और किस कंट्री ने यहाँ पे टॉप किया? तो नीदरलैंड ने यहाँ पे टॉप किया in this global pension index, जो कि मर्सर सीएफए इंस्टीट्यूट के द्वारा रिलीज करी गई। तो राइट ऑप्शन ऑप्शन 2, ठीक है। नेक्स्ट, एंड यहाँ पे जैसे रिटायर पेंशन इंडेक्स है, पेंशन कब आती है? रिटायरमेंट के बाद आती है। तो रिटायरमेंट के बाद जो आपके सीनियर सिटीजन्स होते हैं उनकी पेंशन के हिसाब से कैसे क्या रहता है उसके बारे में यहाँ पे ध्यान में रखते हुए इंडिया की रैंक आती है 45 एंड नीदरलैंड यहाँ पे टॉप पर है। Next, which organization has recently approved 181 million dollar loan to build quality infrastructure and services towards improving urban livability and mobility in peri-urban areas of Ahmedabad, Gujarat? तो याद रखेंगे किस ऑर्गेनाइजेशन ने अभी अप्रूव किया है, तो वो है एशियन डेवलपमेंट बैंक ने। कितना अमाउंट? 181 मिलियन डॉलर का लोन यहाँ पे अप्रूव करा है, ताकि जो डेवलपमेंट है अहमदाबाद गुजरात में वो हो सके फॉर द क्वालिटी इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए, राइट। तो मार्क करेंगे कहाँ पर, अहमदाबाद गुजरात में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए एशियन डेवलपमेंट बैंक ने यहाँ पे 1.81 मिलियन डॉलर का लोन अप्रूव किया। Next, in October dash became the first Russian bank to register with SEBI as a foreign portfolio investor for category FPI license. तो कैटेगरी 1 एफपीआई लाइसेंस के लिए अभी किस कौन सा बैंक बना है जो कि रशिया का पहला बैंक है, सेबी के साथ उन्होंने फॉर एफपीआई के तौर पे फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर के तौर पे कैटेगरी 1 एफपीआई लाइसेंस के लिए अभी अप्लाई किया, तो वो है सेबर बैंक। ठीक है, ये वो पहला रशियन बैंक बन गया, मार्क करके चलेंगे। एंड ये जो आपका एफ पी आईज होते हैं ये क्या होते हैं, बेसिकली इंडिया के फाइनेंशियल असिस्टेंस, फाइनेंशियल एसेट्स में यहाँ पे इन्वेस्ट करेंगे, जैसे इक्विटीज़ में, शेयर्स में, बॉन्ड्स में, डेरिवेटिव्स में, म्यूचुअल फंड्स में। अब ये सेबर बैंक यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकेगा। नेक्स्ट, भारती ग्रुप ये entered into a binding agreement with its joint venture partner AXA to acquire its dash percent stake in Bharti AXA Life Insurance. तो भारती ग्रुप कितना परसेंट, 49% स्टेक यहाँ पे एक्वायर करने की बात कर रहा है, जिसके लिए इन्होंने कभी जॉइंट वेंचर किया एक्सा ग्रुप के साथ, तो 49%। और इसके बाद याद रखेंगे Bharti Life Ventures Private Limited ये ऑन करेंगे 100% stake in Bharti AXA Life Insurance. Next, name the actor who will receive the Satyajit Ray Lifetime Achievement Award during the 54th International Film Festival of India. ये कहाँ पर होगा? गोवा में होगा, नवंबर के महीने में होगा। और यहाँ पर किनको? माइकल डगलस को सम्मानित किया जाएगा Satyajit Ray Lifetime Achievement Award से, राइट। 20 से लेके 28 नवंबर के बीच ही आपका इवेंट हमें देखने को मिलेगा, राइट। मार्क करके चलेंगे इसको। एंड जो वर्ल्ड सिनेमा में जिन्होंने कंट्रीब्यूशन दिया होता है उनको यहाँ पे Satyajit Ray lifetime achievement award से सम्मानित किया जाता है, करेक्ट, उसके ग्रोथ के लिए, डेवलपमेंट के लिए। एंड 1999 में इस अवार्ड को इंस्टीट्यूट किया गया था, करेक्ट। और ये भी माइकल डगलस को दिया जाएगा फिफ्टी फोर्थ आईफा जो कि है आईफी जो कि है International Film Festival of India के दौरान, जो कि गोवा में होगा। Moving on, Louise Elizabeth Gluck, ये एक नोबल लॉरेट हैं एंड जूइश अमेरिकन पोएट हैं जिनका भी रिसेंटली निधन हो गया। पूछा जा रहा है in which year did she receive the Nobel Prize for literature. तो नोबेल प्राइज फॉर लिटरेचर से लुइस एलिजाबेथ ग्लक को कब सम्मानित किया गया था? 2020 में। और 2023 में अभी इनका क्या हो गया, निधन हो गया है, करेक्ट। चलिए इसी के साथ याद रखेंगे 1993 में इनको पुलित्जर प्राइज से भी सम्मानित किया गया है। एंड किसके लिए? फॉर द पोएट्री जो कि है द वाइल्ड आयरिस।
Next, election commission of India ने अभी व्यासन आर को अपॉइंट किया as the new chief electoral officer of which state. तो किस स्टेट का? तो नागालैंड स्टेट के यहाँ पर अभी रिसेंटली व्यासन आर को अपॉइंट किया गया new chief electoral office officer by ECI. ECI ने अभी एक एमओयू साइन किया किसके साथ? वो है राजकुमार राव के साथ, और इनको क्या नेशनल आइकन अपॉइंट किया गया है आने वाले तीन साल के लिए, ताकि जो वोटर अवेयरनेस है वो क्रिएट की जा सके। सिमिलरली अगर आपको याद हो तो नेशनल आइक, नेशनल आइकन किन को अपॉइंट किया गया था? सचिन तेंदुलकर को भी नेशनल आइकन अपॉइंट किया गया था। तो यहाँ पे राइट ऑप्शन बनता है ऑप्शन फोर। नेक्स्ट, नेक्स्ट बात करते हैं फर्स्ट वर्ल्ड एंडोडोंटिक डे कब ऑब्जर्व किया जाता है? तो सोलह अक्टूबर को हम ऑब्जर्व करते हैं world endodontic day. Next, which among the following are correct with respect to the ninth G twenty parliamentary speaker summit जो कि पी ट्वेंटी है, अक्टूबर दो हज़ार तेईस में हुई। इससे रिलेटेड पूछा जा रहा है कि ए बी सी ऑप्शन कौन सा ठीक रहेगा, तो तीनों ऑप्शन यहाँ पे ठीक रहेंगे। पीएम मोदी ने यहाँ पे इनॉग्रेट किया ninth group twenty parliamentary speaker summit जो कि है पी ट्वेंटी, कहाँ पर? At India International Convention and Expo Centre Yashobhoomi जिसका नाम दिया गया है। कहाँ पर है यशोभूमि? न्यू दिल्ली द्वारका में। फिर इस समिट के दौरान पार्लियामेंट्री फोरम ऑन लाइफ जो कि है लाइफस्टाइल फॉर एनवायरनमेंट, इसको लॉन्च किया गया, इसके ऊपर बात की गई एंड क्या क्या नए नए इनिशिएटिव्स यहाँ पे लॉन्च किए जा सकते हैं उसके ऊपर बात की गई, तो बिल्कुल सही। फिर यहाँ पे थीम रखा गया इस फोरम का क्या था? Parliaments for one earth one family one future, जो कि हमारी जी ट्वेंटी की भी थीम थी अलॉन्ग विद वसुधैव कुटुंबकम। तो तीनों ऑप्शन यहाँ पर आपके ठीक आ जाते हैं। नेक्स्ट, किस ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन ने of the ministry of education recently develop किया एक वेब पोर्टल जिसका नाम है Apna Chandrayaan for school students that was launched by union minister of education Dharmendra Pradhan. तो अपना चंद्रयान ये स्कूल के बच्चों के लिए लॉन्च किया गया था। यहीं पर आप देखेंगे क्विजेज हमें देखने को मिलेंगी, वीडियो लेक्चर्स देखने को मिलेंगे, नोट्स देखने को मिलेंगे, पिक्चर्स देखने को मिलेंगी। किससे रिलेटेड? चंद्रयान थ्री से रिलेटेड, जो कि इनकी जागरूकता भी बढ़ाएगी एंड इसके बारे में सीखने को भी मिलेगा। पूछा जा रहा है किसके द्वारा इसको लॉन्च किया गया, तो एनसीईआरटी के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था, national council of educational research and training के द्वारा। Next, Ministry of Civil Aviation notified the amendment of the Aircraft Rules 1937, which will be called as Aircraft Rules of 2023. Under the amendment following the revision of Rule 39C, the validity of airline transport pilot license and commercial pilot license holders उसको इंक्रीज कर दिया गया है पाँच साल से लेके कब तक, पहले पाँच साल था, अब उसको बढ़ा के दस साल तक कर दिया गया है। जो भी आपके एयरपोर्ट के पायलट्स होते हैं उनके लाइसेंस को पाँच से दस साल तक यहाँ पे बढ़ा के डे कर दिया। तो यही आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। Next, which among the following are correct with respect to MENA. MENA क्या है? Middle East and North Africa climate week 2023 October में हुआ। अभी यहाँ पर पूछा जा रहा है which among the following are correct here. तो ए बी सी यहाँ पर मीना से रिलेटेड तीनों आपके ये बिल्कुल सही रहेंगे।
MENA, Middle East and North Africa, पहले तो फुल फॉर्म याद रखो इस क्लाइमेट वीक की। ये कहाँ पे हुई? रियाद सऊदी अरेबिया में हुई, विच प्रीसीड्स कॉप 28 जो कि है conference of parties 28, the UN climate change conference schedule to take place जो कि दुबई में होगी लेट नवंबर में, तो बिल्कुल सही। जो सस्टेनेबल टूरिज्म ग्लोबल सेंटर है, right, based in Riyadh Saudi Arabia, has launched the world's first global solution hub at the MENA climate week, बिल्कुल सही। तीसरा, MOU sign between India and Saudi Arabia during the MENA climate week in Riyadh cover several key areas related to energy corporation, तो ये भी बिल्कुल सही। तो तीनों ऑप्शन आपके यहाँ पे ठीक आ जाते हैं। Next, which among the following are correct with respect to one forty first session of IOC जो कि है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, जो कि अक्टूबर 2023 में हुआ। इससे रिलेटेड देखें तो तीनों ऑप्शन यहाँ पर ये भी सही रहेंगे। जो वन फोर्टी फर्स्ट सेशन था of International Olympic Committee host किया गया था मुंबई महाराष्ट्र के द्वारा। फिर यहीं पे याद रखेंगे ये इंडिया के द्वारा होस्ट किया गया सेकेंड सेशन था, राइट, सेकेंड सेशन था जो कि होस्ट किया गया था इंडिया के द्वारा आफ्टर फोर्टी ईयर्स, करेक्ट। और इससे पहले 1983 में इंडिया ने होस्ट करा था। यहीं पे याद रखेंगे फिर second one forty first session of IOC approve the proposal of Los Angeles 2028 organising committee of Olympics and Paralympic Games. इन्होंने यहाँ पे पांच एडिशनल स्पोर्ट्स लाए हैं जो कि है क्रिकेट टी ट्वेंटी, सॉफ्टबॉल या baseball, flag football, lacrosse and squash. तो ये तीनों और पांचों आपके यहाँ पे स्पोर्ट्स याद रखने हैं, इंपॉर्टेंट है, ये ऐड किए जाएंगे 2028 के जो ओलंपिक गेम होगा लॉस एंजलिस में। फिर तीसरा कह रहा है कि आईओसी ने सस्पेंड कर दिया रशियन ओलंपिक कमेटी को for violating the Olympic charter with the immediate effect, तो ये भी बिल्कुल आपका ठीक रहेगा, right. Next, which among the following countries is not a member of Quad nation. Quad, Quad मतलब चार, India, Australia, USA and Japan, ये आपके चार कंट्रीज रहेंगे क्वाड के मेंबर्स। और क्वाड के द्वारा एक एक्सरसाइज होती है मालाबार एक्सरसाइज। ये ग्रुप सेटअप क्यों किया गया था? ताकि जो एशिया पैसिफिक रीजन है वहां पर पीस मेंटेन किया जा सके एंड चाइना के डोमिनेंस को कम किया जा सके। तो इनमें से कौन सा मेंबर नहीं रहेगा? जर्मनी मेंबर नहीं रहेगा। Next, name the company that has recently signed MOU with India AI. देखो अभी रिसेंटली मैं बताता हूँ, आईबीएम इंटरनेशनल बिजनेस मशीन इसकी फुल फॉर्म रहती है। आईबीएम ने अभी तीन एमओयू साइन किए हैं, India AI, India semiconductor mission and CDAC के साथ, राइट। आपके याद रखेंगे डिजिटल इंडिया कॉरपोरेशन के साथ डिजिटली आगे बढ़ने के लिए, सेमीकंडक्टर डेवलपमेंट को बढ़ाने देने के लिए एंड सीडीएसी के साथ मिलके एआई के ऊपर यहाँ पे सेमीकंडक्टर्स एंड क्वांटम फील्ड में बात करने के लिए तीन एमओयू साइन किए आईबीएम ने इन तीन ऑर्गेनाइजेशन के साथ, इंडिया एआई, आईएसएम जो कि है India semiconductor mission and CDAC के साथ।
नेक्स्ट, नेक्स्ट है RBI initiated a pilot programme जो कि है for wholesale segment namely digital rupee wholesale EW for central bank digital currency in the interbank call money market. यहाँ पे पूछा गया which among the following bank is not a part of the wholesale CBDC in the government securities pilot project. तो कौन सा बैंक इसका पार्ट नहीं रहेगा, वो है सिटी यूनियन बैंक पार्ट नहीं रहेगा, बाकी सारे यहाँ पे पार्ट रहेंगे of the wholesale CBDC government securities pilot programme के। Next, next who along with the Iranian women protest movement has recently named as the winners of Sakharov Prize for Freedom of Thoughts, जो कि है Sakharov Prize by Roberta Metsola, जो कि प्रेसिडेंट है यूरोपियन पार्लियामेंट की। तो यहाँ पे सबसे पहले तो याद रखेंगे जो ये इनको सम्मानित किया गया ना शाकरोव प्राइज से, ये दिया जाता है ताकि जो राइट्स हैं उसके ऊपर लड़ा जाए, राइट्स के ऊपर बात की जाए, उनकी जो वॉइस है उसको रेज किया जाए, करेक्ट। तो यहाँ पे कौन सी ईरानियन वीमेन है along with the Iranian women protesters जिनको यहाँ पे शाकरोव प्राइज से सम्मानित किया गया, उनका नाम पूछा गया, तो वो है जीना माशा आमिनी, राइट। ये अलॉन्ग विद जो ईरानियन वीमेन है प्रोटेस्ट मूवमेंट की, उनको शाकरोव प्राइज से सम्मानित किया गया for the freedom of thought. ये किनके द्वारा, यूरोपियन यूनियन का टॉप ह्यूमन राइट प्राइज है एंड यूरोपियन यूनियन की जो प्रेसिडेंट है रॉबर्टा मेट्सोला, उनके द्वारा इस अवार्ड से इनको सम्मानित करा जाएगा, ठीक है। शाकरोव प्राइज की बात करें 1988 में इस अवार्ड को सम्मानित किया गया था, इस्टेब्लिश किया गया था by European Parliament. Next, Draupadi Murmu president of India, इनको इन्होंने अपॉइंट किया रघुबार दास को as the twenty six governor of dash state. तो रघुबार दास ये ट्वेंटी सिक्स्थ गवर्नर बन गए हैं उड़ीसा के। एंड इंदिरा सेना रेड्डी नालू जी ये बन गए हैं ट्वेंटिएथ गवर्नर ऑफ त्रिपुरा, ठीक है। तो रघुबार दास छब्बीसवें गवर्नर बने उड़ीसा के और इंदिरा सेन रेड्डी नालू ये बीसवें गवर्नर बने हैं त्रिपुरा के। मार्क करके चलेंगे इसको, तो राइट ऑप्शन यहाँ पे आ जाता है option five. Next, name the company जिन्होंने रिसेंटली अभी गोल्डन पिकॉक अवार्ड को जीता in the risk management under the power sector. तो पावर सेक्टर के अंदर जिस कंपनी ने अभी गोल्डन पिकॉक अवार्ड जीता है अंडर द रिस्क मैनेजमेंट, उस कंपनी का नाम क्या रहेगा, आरईसी लिमिटेड। ये एक महारत्ना सीपीएसई है, राइट। एंड इनको अभी रिकॉग्नाइज किया गया for their exceptional performance in the risk management under the power sector and इनको गोल्डन पिकॉक अवार्ड से सम्मानित किया गया by IOD institute of directors के द्वारा। नेक्स्ट, किस स्टेट में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने अभी इनॉग्रेट किया इंडिया का पहला आरआरटीएस सिस्टम, जो कि है रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम या ट्रांजिट कॉरिडोर। कहाँ पे लॉन्च किया गया इसको? यूपी में अभी इसको लॉन्च किया गया। इसका 17 किलोमीटर का भी एक पोर्शन लॉन्च किया गया है। अगर टोटल देखें ये आरआरटीएस 82.15 किलोमीटर ये लंबा रहेगा। इसका सिर्फ एक छोटा सेगमेंट लॉन्च किया गया है और यहाँ पे जो ट्रेन फ्लैग ऑफ की गई वो रैपिड एक्स ट्रेन रहेगी और इस रैपिड एक्स ट्रेन का जो नाम रहेगा वो क्या है, नमो भारत। ठीक है, तो राइट ऑप्शन यहाँ पे यूपी में इसको लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट, इन अक्टूबर गूगल ने पार्टनर किया fintech association of consumer dash. तो ये फेस की फुल फॉर्म पूछी जा रही है, इसको ऐसे याद रखेंगे। गूगल ने अभी लॉन्च किया इंडियन गवर्नमेंट के साथ मिलके एक फेस इनिशिएटिव। इसके अंडर क्या होगा कि जो भी आपकी illegal illegal digital lending applications हैं गूगल प्ले स्टोर पे, उनको यहाँ पे ख़त्म करने की बात की जाएगी, उनको यहाँ पे एक्सपोज करके उनको डीलिस्ट करा जाएगा from these play stores and उनके ऊपर फिर कार्रवाई करने की भी बात की गई। तो गूगल ने यहाँ पे किसके साथ टाई, गूगल ने यहाँ इंडिया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ टाइप किया और क्या लॉन्च किया, फेस। अब फेस की फुल फॉर्म पूछी जा रही है, fintech association for consumer dash. तो फेस क्या है, fintech association for consumer empowerment. ई से क्या आ जाता है, एम्पावरमेंट। तो सिंपल यहाँ पे पूछा गया है फेस की फुल फॉर्म बताओ। नेक्स्ट, किस बैंक ने अभी रिसेंटली डेवलप किया एक्सप्रेसवे? ये क्या है, एक्सप्रेस वे। तो किस बैंक के द्वारा एक्सप्रेसवे लॉन्च किया गया, जो कि एक डिजिटल बैंकिंग प्लेटफॉर्म है जो ऑफर करता है a range of financial products and services. तो एक्सप्रेसवे किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, उस बैंक का नाम बताइए। तो क्या रहेगा उस बैंक का नाम, वो है H D F C bank. Important है, H D F C bank के द्वारा ये एक्सप्रेसवे लॉन्च करा गया। Next, name the village of India जिसको अभी third edition of best tourism villages 2023 के लिस्ट में जिसने टॉप किया। तो किस विलेज ने टॉप किया है, वो है ढोरडो विलेज ऑफ गुजरात। ठीक, इन्होंने टॉप किया as the best tourism village. अगर पूछा जाए best tourism village, best tourism village upgrade programme में, अपग्रेड प्रोग्राम में किसने टॉप किया, तो वो रहेगी माडला विलेज। और माडला विलेज कहाँ पर है, ये मध्य प्रदेश में रहेगी। अगर best tourism village upgrade programme की बात कर रहे हैं तो माडला विलेज, और बेस्ट टूरिज्म विलेज की बात कर रहे हैं तो ढोरडो विलेज गुजरात की। यूएनडब्ल्यूटीओ के द्वारा ये दोनों रिलीज की जाती हैं। ठीक है, next, which military station in India has been backed और has backed the best green military station award. तो best green military station award से किसको सम्मानित किया गया, वो है Udhampur rail military station of Jammu and Kashmir. Second position पे कौन सा आ जाता है, Dehradun military station second position पे आ जाता है। और फर्स्ट पोजीशन पे कौन सा रहेगा, best military, best green military station award के लिए, वो है Udhampur military station. Next, name the personality who has been conferred with the Harmony Foundation's ninetieth, nineteenth Mother Teresa Memorial Award for social justice. तो याद रखेंगे इनका नाम क्या रहेंगी, ये है नरगिस मोहम्मदी। इनको अभी 2023 के नोबेल पीस प्राइज से भी सम्मानित किया गया, क्योंकि ये ईरानियन वीमेन के खिलाफ जो वहाँ पे राइट्स उनके छीने जा रहे हैं, जो उनको सप्रेस किया जा रहा है, तो उसके खिलाफ यहाँ पे ये लड़ रही हैं नरगिस मोहम्मदी। ये भी जेल में भी हैं और इनको यहाँ पे nineteenth edition of Mother Teresa Memorial Award से सम्मानित किया जाएगा for social justice. Correct. नवंबर में ये मुंबई महाराष्ट्र में इवेंट होगा एंड उसके दौरान इनको यहाँ पे सम्मानित करा जाएगा इस nineteenth edition of Mother Teresa Memorial Award से। और 2023 में इनको नोबेल पीस प्राइज से भी सम्मानित किया जा चुका है।
Next, name the bank that has received the approval from RBI to acquire 100% of the issued and paid up capital in Sonata Finance Private Limited for 537 crore rupees. तो 537 करोड़ रुपीस के लिए 100% स्टेक बाय किया जा रहा है in Sonata Finance Private Limited, किसके द्वारा? कोटक महिंद्रा बैंक के द्वारा। Next, name the third stealth destroyer of project 15B class guided missile destroyer that has been delivered to the Indian Navy in October 2023। तो किसके द्वारा डिलीवर, क्या नाम रहेगा उसका? वो है yard 12706 Imphal, right. I repeat, name the third stealth destroyer of project 15B class guided missile destroyer जिसको that has been delivered to the Indian Navy in October, तो उसका नाम है इम्फॉल या फिर यार्ड 12706, राइट, मार्क करके चलेंगे। इसको बिल्ड किसके द्वारा किया गया अगर पूछा जाए तो Mazagon dock ship builders limited के दो के द्वारा इंडियन नेवी को डिलीवर किया जाएगा। एंड इसका जो डिज़ाइन है वो किसके द्वारा, Indian Navy's warship design bureau के द्वारा इसका डिज़ाइन डेवलप किया गया था, बनाया गया था। Next, when was the police commemoration day या फिर पुलिस मार्टर्स डे ऑब्जर्व, ये कब ऑब्जर्व किया जाता है? तो 21 अक्टूबर को हर साल हम ऑब्जर्व करते हैं पुलिस कमेमोरेशन डे या फिर police martyrs day. Moving on, Michael Debabrata Patra जो कि डेप्टी गवर्नर हैं ऑफ आरबीआई, इन्होंने इनॉग्रेट किया sub office of the RBI in कहाँ पर, ईटानगर अरुणाचल में। इनके द्वारा डॉक्टर एम डी पात्रा के द्वारा जो डेप्टी गवर्नर हैं आरबीआई के, इनॉग्रेट किया गया sub office of the RBI कहाँ पर, ईटानगर अरुणाचल प्रदेश में। Next, in October Sargaalaya arts and craft village at Iringal जो कि केरला में है, इसको सेलेक्ट किया गया था as one of the best 100 tourist destinations in the world by the Green Destination Congress जो कि टेलिन एस्टोनिया में हो। मैं फिर से बता रहा हूँ, Sargaalaya arts and craft village ये इरिंगल केरला में लोकेटेड है, राइट। एंड इसको भी लिस्ट किया गया था in the 100 tourist destinations in the world as the Green Destination Congress जो कि एस्टोनिया में थी, उसके दौरान 100 टूरिस्ट डेस्टिनेशंस की लिस्ट में इसको ऐड किया गया था, बेस्ट 100 टूरिस्ट डेस्टिनेशन की लिस्ट में। कहाँ पर है? केरला में। नेक्स्ट, नेम द बैंक जिसको भी पार्टनर, जिसने भी पार्टनर किया एन बी बी पी के साथ, जो कि है N P C I Bharat bill pay limited, और इन्होंने मिलकर लॉन्च किया it services under the business to business category. B to B category के अंदर लॉन्च किया गया क्या इनके द्वारा एक सर्विसेज बिजनेस की, जैसे मतलब पेमेंट करना, पेमेंट रिसीव करना, चेक रखना, तो ये सारी पेमेंट, करेक्ट, तो ये सारी सर्विसेज। तो किस बैंक ने भी टाई अप किया है N P B, N B B P के साथ, तो बैंक का नाम रहेगा यहाँ पर एक्सिस बैंक, ठीक है, इन्होंने टाई अप किया NPCI Bharat bill pay limited के साथ ताकि B to B services launch की जा सके। फिर यहीं पे याद रखेंगे माई जियो, ये वो पहली एप्लीकेशन बन गई to go on live with the B to B category payments के साथ, ठीक है। आई रिपीट, माई जियो वो पहली ऐप बन गई to go live with the B to B category payments and Axis bank ने एनपीबीबी के साथ टाई अप किया था for this B to B category services. Next, name the regulatory body of India that has been recently awarded with ISAR Honors 2023 by UNCTAD Working Group on International Standards for Accounting and Reporting. तो कौन से इंस्टीट्यूट रेगुलेटरी बॉडी रहेगी? ICAI। ICAI को यहाँ पे याद रखेंगे, अभी अवार्ड ऑनर किया गया विद ISAR ऑनर्स के साथ। ये छठा एडिशन रहेगा ऑफ ISAR ऑनर्स, करेक्ट। UNCTAD के द्वारा इसको दिया जाता है एंड इसको प्रेजेंट किया गया during the eighth edition of the World Investment Forum. ये वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट फोरम कहाँ पर हो रही थी? यूएई में हो रही थी, अबू धाबी में, करेक्ट। एंड इसका एट्थ एडिशन था, 6 से लेके 20 अक्टूबर के बीच में ये हो रही थी। इसके दौरान यहाँ पे छठा एडिशन ऑफ ISAR ऑनर से सम्मानित किया गया ICAI को। नेक्स्ट, नेम द पर्सनैलिटी जिनको अभी फैसिलिटेट किया गया with 2022 Centre on the Legal Profession Award for Global Leadership by the Harvard Law School Centre of Harvard University USA। तो किनको अभी यहाँ पे इस अवार्ड से सम्मानित किया गया वो है डी वाई चंद्रचूड़ जी, राइट। ये हाईएस्ट ऑनर रहता है आपका हार्वर्ड लॉ स्कूल का, करेक्ट। एंड ये है Centre on the Legal Profession Award by Global Leadership. Harvard Law School का ये हाईएस्ट आपका अचीवमेंट ऑनर है और इससे इनको सम्मानित किया गया डी वाई चंद्रचूड़ जी को। और जी डी वाई चंद्रचूड़ जी ये क्या है? चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है as of now. Next, in October RBI ने अप्रूव किया appointment of Ashok Vaswani as the next managing director and chief executive officer of dash bank for a period of 3 years. तो कोटक महिंद्रा बैंक के आने वाले 3 साल के लिए यहाँ पर आरबीआई ने अप्रूव किया अपॉइंटमेंट ऑफ अशोक वासवानी को as the new managing director and chief executive officer. ये किनको रिप्लेस करेंगे? उदय कोटक को ये रिप्लेस करेंगे to be the new MD and CEO of Kotak Mahindra Bank, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट आ जाते हैं। इन अक्टूबर इसरो, इसरो ने सक्सेसफुली लॉन्च किया first flight test vehicle abort mission of dash mission from Satish Dhawan Space Centre Sriharikota. तो ये इसरो के द्वारा जो अभी first flight test vehicle abort mission test किया गया था, किसके लिए? गगनयान मिशन के लिए इसको टेस्ट किया गया था। कहाँ से? Sriharikota, Satish Dhawan Space Centre in Sriharikota, Andhra Pradesh से। Next, who has been recently और who has recently won the F one USA यूएस ग्रैंड प्रिक्स 2023 किसके द्वारा जीती गई? मैक्स वर्स्टेपन के द्वारा। ये इनकी पचासवीं विक्ट्री बन गई है इनकी लाइफ टाइम की एफ वन रेस की। और याद रखेंगे इन्होंने ग्यारह कॉन्जिक्यूटिव विन का एक रिकॉर्ड बनाया इन अ पर्टिकुलर ईयर। ये है मैक्स वर्स्टेपन, रेड बुल के लिए ड्राइव करते हैं, बेल्जियन डच ये ड्राइवर रहेंगे। Next, when was snow leopard day observed across the globe? तो स्नो लेपर्ड डे कब ऑब्जर्व किया जाता है? तेईस अक्टूबर को हम ऑब्जर्व करते हैं snow leopard day across the globe. Snow leopard की बात करें तो आपका इसका जो साइंटिफिक नेम रहेगा वो क्या है? पैंथेरा यूनिशिया। अगर मैं टाइगर की बात करूं तो यहाँ पे साइंटिफिक नेम क्या रहेगा? पैंथेरा टिग्रिस, ठीक है। और जो स्नो लेपर्ड हैं इनकी अवेयरनेस क्रिएट कराने के लिए, क्योंकि इनकी एंडेंजर्ड स्पीशीज है, इवन इनको रेड लिस्ट में मेंशन किया गया ऑफ आई यू सी एन, तो इनके बारे में अवेयरनेस क्रिएट कराने के लिए ये डे ऑब्जर्व करा जाता है। Next, which company has recently signed a multi year investment manage management solution contract with L I C pension fund? वो है केफिन टेक्नोलॉजी। नेक्स्ट आ जाता है और लास्ट क्वेश्चन आज का, name the institute that has recently collaborated with Samsung Semiconductor India Research ताकि स्टैब्लिश किया जा सके quantum technology lab with primary goal of providing research and training opportunities. तो वो है आई I S C Bangalore, correct. इन्होंने अभी टाई अप किया सैमसंग सेमीकंडक्टर इंडिया रिसर्च के साथ ताकि क्वांटम टेक्नोलॉजी लैब सेटअप किया जा सके, जिसका प्राइमरी गोल क्या रहे? Research and development, correct, and better opportunities provide कराना। तो दोस्तों ये तो हो गए हमारे आज के इंपॉर्टेंट current affairs. ये हैं आपके third week of October month. अब आ जाते हैं इसके अलावा कुछ और रिवीजन current affairs पे जो कि आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेंगे फॉर प्रिपरेशन। चलिए स्टार्ट करें। चलिए स्टार्ट करें। सबसे पहले हम बात करते हैं ऑपरेशन अजय की। ये ऑपरेशन अजय क्या था? तो अभी हम जानते हैं इसराइल एंड हमास के बीच में काफ़ी ज़्यादा लड़ाई चल रही है, राइट, वॉर स्टार्ट हो गई है। तो जो इंडियंस इसराइल में फंसे हुए थे, इंडियन नेशनल्स को इवैक्यूएट करने के लिए फ्रॉम इसराइल, ये ऑपरेशन अजय लॉन्च किया गया था, राइट, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। अगर आपको ध्यान हो तो ऐसे कुछ और ऑपरेशन स्टार्ट किए गए थे, जैसे फॉर एग्जांपल बात करें तो ऑपरेशन कावेरी। ये क्या था? ये ऑपरेशन कावेरी लॉन्च किया गया था 2023 में ही, ताकि जो सूडान में इंडियन नेशनल्स फंसे हुए हैं उनको इवैक्यूएट करने के लिए। फिर आ जाता है ऑपरेशन दोस्त। ऑपरेशन दोस्त किस लिए था कि टर्की एंड सीरिया में जब अर्थक्वेक आया तो वहां पर जो इंडियंस फंसे हुए थे उनको वापस घर लाने के लिए। फिर आ जाता है ऑपरेशन गंगा। ऑपरेशन गंगा लॉन्च किया गया था कि यूक्रेन में जब लड़ाई स्टार्ट हुई, जब रशिया ने यूक्रेन पर अटैक किया, तो यूक्रेन में जो इंडियन नेशनल्स थे उनको घर लाने के लिए लॉन्च किया गया था और ऑपरेशन गंगा 2022 में लॉन्च किया गया था। फिर एक आ जाता है ऑपरेशन देवी शक्ति। ये ऑपरेशन देवी शक्ति 2021 में लॉन्च किया गया था इंडियन एयरफोर्स के द्वारा एंड अफगानिस्तान में फंसे हुए इंडियंस को वापस घर लाने के लिए। एंड फिर ऑपरेशन समुद्र सेतु ये लॉन्च किया गया था 2020 में, ताकि कोविड नाइन्टीन के टाइम पे जब लॉकडाउन लगा तो अलग-अलग कंट्रीज में जो इंडियंस फंसे हुए थे उनको घर लाने के लिए जो मिशन लॉन्च किया गया था वो था ऑपरेशन समुद्र सेतु। फिर इसराइल की दो कैपिटल याद रखेंगे, एक है टेल अवीव और एक होती है जेरूसलेम। ठीक, चलिए तो ये कुछ ऑपरेशंस हैं, पता होने चाहिए, काफ़ी अच्छा ये टॉपिक है, इससे डेफिनेटली आपका कोई ना कोई क्वेश्चन बन सकता है। नेक्स्ट पर आते हैं इंडियन स्पेस कॉन्क्लेव। अभी इंडियन स्पेस कॉन्क्लेव हुई 2023 के में, करेक्ट। कहाँ पर हुई थी ये? मनेक्षा सेंटर में हुई थी। मनेक्षा सेंटर कहाँ पर है? ये आपका न्यू दिल्ली में रहेगा मनेक्षा सेंटर, करेक्ट। और इसको ऑर्गेनाइज किसके द्वारा कराया गया था? इंडियन स्पेस एसोसिएशन के द्वारा आपका ये Indian conclave, Indian space conclave को ऑर्गेनाइज कराया गया था। रीजन क्या है? रीजन है आपका इंडियन स्पेस इंडस्ट्री को हमें सेक्टर को बूस्ट लाने के लिए, ताकि नई नई टेक्नोलॉजी आ सके। नई टेक्नोलॉजी कब आएंगी? जब रिसर्च एंड डेवलपमेंट होगी। रिसर्च एंड डेवलपमेंट कब होगी? जब प्राइवेट प्लेयर्स यहाँ पे एंटर करेंगे एंड अलग अलग आपके स्टार्टअप्स ओपन होंगे, कॉम्पिटिशन बढ़ेगा, तो जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट है वो भी बढ़ेगी, न्यू न्यू टेक्नोलॉजी बढ़ेगी, और उससे हम देखेंगे कि स्पेस में जो स्पेस सेक्टर है उसमें इंडिया को और ग्रोथ देखने को मिलेगी। तो हमने देखा कि इसको ऑर्गेनाइज कराया गया इंडियन स्पेस और इंडियन स्पेस एसोसिएशन के द्वारा, इसको को होस्ट किया गया था IN-SPACe and department of space के द्वारा, करेक्ट। तो को होस्ट किया गया था इन स्पेस जो कि एक ऑटोनोमस एजेंसी है डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस की। फिर यहीं पे थीम याद रखेंगे भूमंडल से ब्रह्मांड तक, जो कि है from earth to the entire universe, ये आपकी थीम रहेगी इंडियन स्पेस कॉन्क्लेव 2023 की। ये कब से कब तक हुई थी? 9 से लेकर 11 अक्टूबर के बीच में आपकी ये इंडियन स्पेस कॉन्क्लेव हुई न्यू दिल्ली में। अगर इंडियन स्पेस एसोसिएशन की बात करें तो डायरेक्टर जनरल कौन रहेंगे यहाँ पे? Lieutenant general Anil Kumar Bhatt, headquarter New Delhi में है और इसको 2021 में एस्टेब्लिश किया गया था। चलिए, तो ये है आपका इंडियन स्पेस कॉन्क्लेव के बारे में। नेक्स्ट आ जाता है निमहंस। ये निमहंस क्या है? ये निमहंस आपका 1974 में एस्टेब्लिश किया गया था और ये एक national institute of mental health and neuro science है। इससे रिलेटेड अभी कुछ न्यू टेक्नोलॉजीज को यहाँ पे न्यू इक्विपमेंट्स को इनॉग्रेट करा गया है। कहाँ पर? बैंगलोर, कर्नाटका में। आई रिपीट, निमहंस ये क्या है? National institute of mental health and neuro science and इससे related new technologies and new technologies and आपके नए इक्विपमेंट्स को यहाँ पर, नई फैसिलिटीज़ को यहाँ पर इनॉग्रेट करा गया है मनसुख मांडविया जी के द्वारा इन बैंगलोर, कर्नाटका। और यहीं पे याद रखेंगे एक नया लोगो ऑफ टेली मानस। क्या आप मुझे मानस की फुल फॉर्म बता सकते हैं? टेली मानस की, tele mental health assistance and networking across state. I repeat, mental health assistance, mental health assistance and networking across state आपकी टेली मानस की फुल फॉर्म रहेगी और इसी का भी एक न्यू लोगो यहाँ पे इनॉग्रेट करा गया था। ठीक है, कब इनॉग्रेट किया गया था? थर्टी फर्स्ट मेंटल हेल्थ डे, जो कि ऑब्जर्व किया जाता है 10 अक्टूबर को, जब हमने इसको इनॉग्रेट करा।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। और रीज़न क्या था इनका, ताकि इंडिया में हम जानते हैं जो मेंटल हेल्थ है उसको इतना कंसिडर नहीं किया जाता है, तो उसके बारे में जागरूकता फैलाने के लिए, अवेयरनेस क्रिएट कराने के लिए ये लॉन्च किए गए हैं और ये इनिशिएटिव लिए गए हैं।
नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं हॉलीवुड एक्टर माइकल डगलस। इन्होंने इनको रिसीव की, ये रिसीव करेंगे अभी Satyajit Ray life time achievement award at IFFI 2023। IIFI क्या है? ये आपका international film festival of India. ये कहाँ पर होगा अभी? गोवा में होगा, नवंबर में होगा, ठीक है, 20 से लेके 28 नवंबर के बीच में होगा। एंड इसके दौरान ही हॉलीवुड एक्टर माइकल डगलस को यहाँ पे सम्मानित किया जाएगा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड, जो कि है Satyajit Ray life time achievement award से। और ये फिफ्टी फोर्थ IFFI होगा, याद रखेंगे, fifty fourth international film festival of India होगा, जो कि गोवा में होगा, राइट। तो मार्क करके चलेंगे। फिर इन्होंने अकेडमी अवार्ड जीता 1988 में at the Golden Globe 1988 for his role in Wall Street and so on, right. But important है, इनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा, Satyajit Ray life time achievement award. Satyajit Ray life time achievement award 1999 में इस्टेब्लिश किया गया था, जो कि थर्टीएथ IFFI था, जो कि हैदराबाद में होता और पहली बार तब दिया गया था, करेक्ट। जो भी सिनेमा में, वर्ल्ड के सिनेमा में जो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में अच्छा काम करते हैं ना, उनको Satyajit Ray life time achievement award से सम्मानित करा जाता है। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। अरिंदम बागची, आप इनको पिक्चर में देख सकते हैं, ये मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के स्पोक्स पर्सन है, राइट। और अभी इनको इंडिया का permanent ambassador to UN in Geneva घोषित कर दिया गया है, राइट। याद रखेंगे, इनको permanent representative of India to the UN and other international organisation घोषित कर दिया गया है in Geneva, Switzerland, correct. Arindam Bagchi से पहले याद रखेंगे, is set to take over the post from किससे, या फिर ये किनको सक्सीड करेंगे, ये सक्सीड करेंगे इंदिरा मानी पांडे जी को, करेक्ट। ये 2020 से इस पोजीशन में थे 3 साल के लिए, एंड अब ये वापस दिल्ली जा रहे हैं। एंड इनकी बात करें अरिंदम बागची, ये 1995 बैच के I S, IFS officer है, right, not IAS, IFS officer है। एंड इन्होंने स्पोक्स पर्सन की पोजीशन संभाली थी मार्च 2021 में। इससे पहले ये एम्बेसडर भी रह चुके हैं ऑफ क्रोएशिया फ्रॉम 2018 से 2020, एंड ये डेप्टी हाई कमिश्नर थे टू श्रीलंका।
नेक्स्ट हम बात करते हैं अभी रिसेंटली प्रेसिडेंट जी के द्वारा, प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू मैम के द्वारा यहाँ पर गवर्नर्स अपॉइंट किए गए हैं, करेक्ट। तो यहाँ पे याद रखेंगे chief minister of Jharkhand Raghubar, जो former chief minister of Jharkhand रहे हैं रघुबर दास, राइट। आप इनको रघुबर दास, इनको भी क्या अपॉइंट किया गया है, ये आप पिक्चर में देख सकते हैं, इनको अपॉइंट किया गया है अभी गवर्नर ऑफ उड़ीसा।
रघुबार दास को क्या अपॉइंट किया गया है? Governor of Odisha. यहीं पे याद रख-, रखेंगे इंदिरा सेना रेड्डी नालू, इनको अपॉइंट किया गया है गवर्नर ऑफ त्रिपुरा। ठीक है, ये दो अपॉइंटमेंट काफी इंपॉर्टेंट अभी मार्क करके चलेंगे। फिर रघुबार दास ये किनको सक्सीड करेंगे? गणेशी लाल को सक्सीड करेंगे। एंड इंदिरा सेना रेड्डी ये किनको सक्सीड करेंगे? सत्यादेव नारायण आर्य जी को ये रिप्लेस करेंगे to be the new governor of Tripura. तो ये दोनों इंपॉर्टेंट है। अगर उड़ीसा की बात चल रही है तो उड़ीसा के गवर्नर, अ, उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। मो बस सर्विस भी यही है, करेक्ट। पहला ओलंपिक वैल्यूज एजुकेशन प्रोग्राम भी यही है। बिगेस्ट हॉकी स्टेडियम जो कि बिरसा मुंडा हॉकी स्टेडियम है वो भी उड़ीसा में ही लोकेटेड आपका, ठीक है।
नेक्स्ट, नेक्स्ट आ जाते हैं three five Gorkha rifles right of Indian army. इनके द्वारा अब इनको गोल्ड मेडल इन्होंने जीता ड्यूरिंग द कैम्ब्रियन पेट्रोल, जो कि एक मिलिट्री एक्सरसाइज है यूके के द्वारा होस्ट कराई गई थी। एंड लोकेशन भी आपकी यही रहेगी जहां पे इस एक्सरसाइज को कंडक्ट कराया गया। तो थ्री फाइव गोरखा राइफल जो कि फ्रंटियर फोर्स टीम है ऑफ इंडियन आर्मी, इनके द्वारा अभी गोल्ड मेडल जीता गया at the Cambrian patrol competition 2023 में, जो कि एक इंटरनेशनल मिलिट्री एक्सरसाइज है, वेल्स यूके में इसको कराया गया था। 6 से 15 अक्टूबर के बीच में इस एक्सरसाइज को कंडक्ट कराया गया था। एंड फिर यहीं पे याद रखेंगे गोल्ड मेडल तो इनके द्वारा जीत लिया गया। फिर इसके बाद जो सिल्वर मेडल आया वो किसको आया है? 67 Punjab regiment of Pakistan army को सिल्वर मेडल आया। एंड ब्रॉन्ज मेडल मिलता है यहाँ पे ब्रिटिश आर्मी को, करेक्ट, ब्रॉन्ज। तो इंडिया गोल्ड, इंडिया के थ्री फाइव गोरखा राइफल्स को गोल्ड, पाकिस्तान आर्मी के 67 पंजाब रेजिमेंट को सिल्वर एंड ब्रिटिश आर्मी को यहाँ पे ब्रॉन्ज मेडल मिला। कराया किसके द्वारा? यूके के द्वारा। लोकेशन क्या रहेगी? यूके, ठीक है, जहां पे इस एक्सरसाइज को कंडक्ट कराया गया था। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। फिर नेक्स्ट बात करते हैं Asian development bank. Asian development bank के द्वारा अभी 181 मिलियन डॉलर का लोन अप्रूव करा गया है और ये जो लोन है ना आपके अहमदाबाद गुजरात में पेरी अर्बन एरियाज के डेवलपमेंट में लगेगा। वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के लिए, वहाँ पे वेरियस सर्विसेज को प्रोवाइड कराने के लिए ये पैसे का यूटिलाइज किया जाएगा। और इसमें अगर हम देखें तो काफ़ी सारे सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट, 166 किलोमीटर लंबा आपका वाटर डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क सही किया जाएगा, 126 किलोमीटर लंबा स्टॉर्म शेल्टर ड्रेनेज को बनाया जाएगा, 300 किलोमीटर के सीवेज, अ, सिस्टम्स बनाएंगे और सी, 4 सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट्स भी यहाँ पर सेटअप किए जाएंगे। सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को, वीमेन सेल्फ हेल्प ग्रुप को यहाँ पे ट्रेन किया जाएगा कि कैसे वाटर सप्लाई सिस्टम को ट्रेन किया, अ, ऑपरेट किया जाता है, राइट। तो ये सारे आपके प्रोजेक्ट्स आप देखेंगे इस लोन से जो एशियन डेवलपमेंट बैंक ने अप्रूव किया है इसके अंडर यहाँ पर ये पूरे होंगे, ठीक है।
चलिए फिर नेक्स्ट आ जाते हैं प्रेसिडेंट्स कलर अवार्ड पर। इस प्रेसिडेंट कलर अवार्ड को निशान के नाम से भी जाना जाता है एंड ये अवार्ड उन लोगों को या फिर फोर्सेस को राइट, इक्विपमेंट्स को, जैसे टैंक्स वगैरह हो गए, या फिर आपके इंडियन नेवल शिप्स हो गए, या कोई फोर्स हो गई, कोई बटालियन हो गई, उनको दिया जाता है। उन्होंने जो अपना एक्सेप्शनल सर्विस दी होती है ना to the country in the both time of peace and war, तो यहाँ पर उनको उनके एक्सेप्शनल सर्विसेज के लिए प्रेसिडेंट्स कलर से सम्मानित किया जाता है। जनरली तो प्रेसिडेंट के द्वारा इस अवार्ड से सम्मानित किया जाता है। इन अगर प्रेसिडेंट ना हो तो यहाँ पर इस बार हमने देखा कि हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के द्वारा जो कि हैं जनरल मनोज पांडे, इनके द्वारा यहाँ पर इस प्रेसिडेंट कलर्स अवार्ड से सम्मानित किया गया। और किसको किया गया ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, third battalion of Naga regiment. I repeat, third battalion of Naga regiment को यहाँ पर सम्मानित किया गया प्रेसिडेंट कलर्स अवार्ड से। किनके द्वारा? चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के द्वारा, जो है जनरल मनोज पांडे जी। ठीक है, फिर इसी के साथ साथ याद रखेंगे कहां पर इनको सम्मानित किया गया था। ये सम्मानित किया गया था एट एन इवेंट जो था during colour presentation parade, during colour presentation parade, जो कहां पे थी? कुमाऊं रेजिमे, रेजिमेंटल सेंटर में। और ये कुमाऊं रेजिमेंटल सेंटर कहां पर है? रानीखेत, उत्तराखंड में। ठीक है, यहाँ पर इनको सम्मानित किया गया था। फिर याद रखेंगे जो नागा रेजिमेंट की हम बात करें, third battalion of Naga regiment, ये अक्टूबर 1 2009 में इस्टेब्लिश की गई थी इन हल्द्वानी, जो कि कुमाऊं हिल्स में लोकेटेड है। एंड ये फर्स्ट बटालियन थी of the Naga regiment that raised in Ranikhet 1970 में। पहली 1970 में रेज हुई थी और ये थर्ड बटालियन कब हुई थी? 2009 में। ठीक है, और थर्ड बटालियन को यहाँ पे याद रखेंगे विशिष्ट सेवा मेडल से भी सम्मानित करा जा चुका है और इसी को निशान के नाम से भी जानते हैं प्रेसिडेंट कलर्स अवार्ड को। फिर अगर पूछा जाए पहली बार प्रेसिडेंट कलर अवार्ड से किस फोर्स को सम्मानित किया गया था, तो इंडियन नेवी को सम्मानित किया गया था पहली बार। Was the first Indian arm force जिसको प्रेसिडेंट कलर से सम्मानित किया गया था। किनके द्वारा? Then then president doctor Rajendra Prasad के द्वारा सम्मानित किया गया था इन 1951। मूविंग ऑन, नेक्स्ट आ जाते हैं माल न्यूट्रिशन ऑफ चिल्ड्रन पर, करेक्ट। तो अभी रिसेंटली एक first ever national protocol launch किया गया है ministry of women child and development के द्वारा, ताकि जो माल न्यूट्रिशन इन चिल्ड्रन है ना उस पर वर्क किया जा सके, उसको एलिमिनेट किया जा सके, उसको कम किया जा सके, ताकि जो बच्चे हैं माल न्यूट्रिशन बच्चे होते हैं आंगनवाड़ी लेवल पर, उनको प्रॉपर न्यूट्रिशन मिल सके, करेक्ट। तो हमारी यूनियन, हमारी minister of women child and development की यूनियन मिनिस्टर कौन रहेंगी? वो है स्मृति ईरानी जी। उनके द्वारा अभी एक इवेंट हुआ था जो है सुपोषित भारत साक्षात भारत। इस इवेंट के दौरान जो कि विज्ञान भवन में हुआ था, करेक्ट, इस इवेंट के दौरान ही ये आपका प्रोटोकॉल को लॉन्च किया गया, जो कि पहला प्रोटोकॉल रहेगा for the management of management of malnutrition in children. और इस प्रोटोकॉल को ज्वाइंटली लॉन्च किया गया था ministry of women child and development as well as ministry of health and family welfare के द्वारा मिलके।
चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट पर आ जाते हैं। अभी हमने आदि महोत्सव ऑब्जर्व किया और हम जानते हैं आदि महोत्सव कहाँ पे ऑब्जर्व किया जाता है, झारखंड स्टेट में। अर्जुन मुंडा जो कि हमारे minister of women child and, uh, minister of tribal affairs हैं, इनके द्वारा, अर्जुन मुंडा जी के द्वारा जो कि हमारे union minister of ministry of tribal affairs हैं, इनके द्वारा यहाँ पे इनॉग्रेट किया गया था आदि महोत्सव, करेक्ट। यहाँ पर हम देखेंगे जो ट्राइबल एंटरप्रेन्योरशिप है, क्राफ्ट्स है, कल्चर है, कुजीन है, कॉमर्स है, ट्रेडिशनल आर्ट्स है, उसको यहाँ पर शोकेस किया जाएगा। एंड 2023 के जो ये इवेंट होगा आदि महोत्सव, यहाँ पे 336 tribal artisans and including members of particularly vulnerable tribal groups, Van Dhan Vikas Kendra, ये बेनिफिशियरी यहाँ पे हमें देखने को मिलेंगे।
नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं मर्सर सीएफए इंस्टीट्यूट के द्वारा अभी ग्लोबल पेंशन इंडेक्स को रिलीज किया गया था। ग्लोबल पेंशन इंडेक्स इसको भी रिसेंटली रिलीज किया गया है, करेक्ट। और इस ग्लोबल पेंशन इंडेक्स को याद रखेंगे, ये पंद्रहवां ग्लोबल पेंशन इंडेक्स है जो कि मर्जर, अ, मर्सर के द्वारा रिलीज किया गया है, राइट। फिर यहीं पे याद रखेंगे यहाँ पे इंडिया की क्या रैंक रहेगी इस पर्टिकुलर इंडेक्स में, तो इंडिया फोर्टी फिफ्थ पोजीशन पे आ जाता है आउट ऑफ 47। एंड जिसने टॉप किया है यहाँ पे वो है नीदरलैंड। नीदरलैंड आपकी टॉप पोजीशन पे आ जाता है, करेक्ट, मार्क करके चलेंगे इसको। फिर यहीं पे अगर मर्सर की मैं बात करता हूँ जिनके द्वारा ये 15वां ग्लोबल पेंशन इंडेक्स रिलीज किया गया, यहाँ पे चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन है, वो है मार्टिन फरलैंड। हेडक्वार्टर कहाँ पर रहेगा, न्यूयॉर्क यूएसए में, एंड 1945 में इसको एस्टेब्लिश करा गया था।
नेक्स्ट आ जाते हैं बैंगलोर के केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट को ने अभी टॉप किया है as the world's most punctual airport. कोई भी एयरपोर्ट पंक्चुअल जब बोला जाता है जब जो उनका फ्लाइट का टाइम होना वो 15 मिनट के टाइम के अंदर ही, यहाँ पर शेड्यूल टाइम के अंदर ही वो फ्लाइट और टेक ऑफ हो जाए, राइट। तो उसको हम बोलते हैं कि फ्लाइट आपके टाइम पर थी। तो इसीलिए जो मोस्ट पंक्चुअल एयरपोर्ट अभी निकल के सामने आया है वो है बैंगलोर का केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ठीक है। ये वर्ल्ड का मोस्ट पंक्चुअल एयरपोर्ट सामने निकल के आया है और इसके लिए जो डाटा रिलीज किया गया वो किसने किया गया, सिरम। सिरम क्या है, ये एक आपका एविएशन एनालिटिक फर्म है, इन्हीं के द्वारा ये डाटा रिलीज किया गया कि केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि बैंगलोर कर्नाटका में है, ये वर्ल्ड का मोस्ट पंक्चुअल एयरपोर्ट निकल के सामने आया for the last 3 consecutive months, जो कि है जुलाई फॉर अगस्त एंड सितंबर मंथ 2023 के लिए। यहीं पर अगर देखें इन्होंने मेंटेन किया on time passengers punctually at 87.51% जुलाई में, 89.66 अगस्त में, eighty five point, eighty eight point five one in September. Moving on, फिर बात करते हैं पहले फर्स्ट एवर BSNL BTS की, जो कि वर्ल्ड के हाईएस्ट बैटलफील्ड सियाचिन ग्लेशियर पे रहेगा और वो कहाँ पर है, लद्दाख में।
ठीक है, पहला B S N L B T S, B T S क्या होता है? बेस ट्रांस रिसीवर स्टेशन। ये वर्ल्ड के हाईएस्ट बैटलफील्ड जो कि है सियाचिन ग्लेशियर लद्दाख में, वहाँ सेटअप किया गया। ये जो टावर था इनॉग्रेट किया गया था सिक्स अक्टूबर को 2023 एंड ये प्रोवाइड करेगा mobile communication services at an to the soldiers at an altitude of over 15,500 feet. ये जो रेडियो ट्रांसमिस रिसीवर है that will link mobile devices to cellular network and इसको बोला गया बेस ट्रांसमीटर और ट्रांस रिसीवर स्टेशन BTS। ठीक है, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट। इससे क्या है, आपके जो कनेक्शन है, कनेक्टिविटी बढ़ जाएगी, वहाँ पर भी लोग इंटरनेट यूज़ कर पाएंगे हमारे आर्मी के soldiers, correct, and information share करने में उनको ज़्यादा आसानी रहेगी। इवन अभी याद रखेंगे द इंडियन आर्मी इनके द्वारा एक डेमिनिंग ऑपरेशन कंडक्ट कराया गया in the areas of these location and जो कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के साथ है in the Leh district of Ladakh and beyond, जहां पर इन्होंने देखा कि 175 माइंस को इन्होंने डिस्ट्रॉय करा है। ठीक, तो पहला B S N L B T S world के हाईएस्ट बैटलफील्ड सियाचिन ग्लेशियर पे है लद्दाख में, और इसको बनाया किसके द्वारा गया है, याद रखेंगे Indian army in collaboration with Bharat Sanchar Nigam limited. और इंडियन आर्मी की भी याद रखेंगे सियाचिन वॉरियर्स के द्वारा इनको सेटअप किया गया, इंस्टॉल किया गया है। नेक्स्ट पे आते हैं, फिर इंपॉर्टेंट डेज आ जाते हैं friends. World migratory bird day कब ऑब्जर्व किया जाता है? 14 अक्टूबर को ये डे हम ऑब्जर्व करते हैं across the globe. Migratory bird से जो माइग्रेशन के इनसे जो इकोसिस्टम मेंटेन रहता है उसके बारे में अवेयरनेस क्रिएट कराई जाती है। और याद रखेंगे ये हर बार 14 अक्टूबर को ही नहीं होता है, साल में इसको दो बार ऑब्जर्व किया जाता है, टू टाइम्स हम इसको ऑब्जर्व करते हैं, जो कि है second Saturday of May month जो कि होता है स्प्रिंग टाइम पे, and second Saturday of October जो कि होता है आपके फॉल के टाइम पे, ऑटम के टाइम पे, करेक्ट। तो अभी जो सेकंड टाइम हमने October, second Saturday of October था, ये 14 अक्टूबर को अब था, इसीलिए हमने ऑब्जर्व किया वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे 14 अक्टूबर को। एंड इसकी थीम याद रखेंगे world water sustaining bird life, I repeat water sustaining bird life, ये आपकी थीम रहेगी वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे की। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं, फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं वर्ल्ड स्टैंडर्ड्स डे। तो 14 अक्टूबर को हम ऑब्जर्व करते हैं वर्ल्ड स्टैंडर्ड्स डे एंड इसकी थीम यहाँ पे याद रखेंगे, थीम क्या रहेगी वर्ल्ड स्टैंडर्ड्स डे की, shared vision for a better world, standards for sustainable development goals. ये आपकी थीम रहेगी वर्ल्ड स्टैंडर्ड्स डे की। एंड ये बेसिकली क्या है, जो हमारे कंज्यूमर्स होते हैं, पॉलिसी मेकर्स होते हैं, उनको स्टैंडर्डाइजेशन के बारे में अवेयर कराने के लिए एंड उसकी इंपॉर्टेंस को बारे में जागरूक कराने के लिए डे ऑब्जर्व किया जाता है। पहली बार 1970 में ये डे हमने ऑब्जर्व किया था। Moving on, next international day of rural women कब ऑब्जर्व करते हैं? 15 अक्टूबर को हम ऑब्जर्व करते हैं international day of rural women. Rural women जो अपनी एजुकेशन के साथ, या फिर हम बेसिकली बोलें रूरल वीमेन्स को एजुकेट करने के लिए, स्किल्स प्रोवाइड कराने के लिए, एंड वो अपने जो हाउस होल्ड है, इनकम का सोर्स, ये भी एक काम कर सकते हैं बाय वर्किंग ऑन अलग अलग जॉब्स। तो इनके बारे में, इनके इनके राइट्स के बारे में अवेयर कराने के लिए, इनको अलग अलग चीज़ों की स्किल्स के बारे में बताने के लिए एंड इनकी एम्पावरमेंट के लिए हम ये डे ऑब्जर्व करते हैं, international day of rural women. 15 October को ये डे ऑब्जर्व किया जाता है अक्रॉस द ग्लोब. ठीक है, तो एग्रीकल्चर में, रूरल डेवलपमेंट में, फूड इनसिक्योरिटी और फूड सिक्योरिटी में एंड पॉवर्टी को रिड्यूस करने में रूरल वीमेन एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं, इसलिए डे हम international day of rural women observe करते हैं। फिर यहीं पे थीम आ जाती है rural women, women with rights, ये आपकी थीम रहेगी international day of rural women. पहली बार कब ऑब्जर्व किया गया? 2008 में ये डे हम पहली बार ऑब्जर्व करते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट आ जाता है फिर global hand washing day. Reason क्या है इस डे को ऑब्जर्व करने का? जैसा नेम सजेस्ट कर रहा है, हमको हैंड वॉश करना चाहिए, सोप एंड वाटर से अपने हाथों को अच्छे से साफ करना चाहिए ताकि जो जर्म्स होते हैं वो एलिमिनेट हो सकें। इवन कोविड नाइन्टीन के टाइम पे हमने देखा था कि ये गाइडेंस आई थी, ये गाइडलाइंस आई थी कि हमें अपने हाथों को साफ रखना है, इवन अपने हाथों से अपने नोज एंड आइज को टच नहीं करना है ताकि हाइजीन मेंटेन रहे एंड हाथ साफ रहेंगे तो जो आपके वायरसेस हैं वो आपको अंदर नहीं जाएंगे। फिर यहीं पे थीम आ जाती है इसकी क्लीन हैंड्स और within reach. Clean hands are within reach, ये आपकी थीम रहेगी ग्लोबल हैंड वॉशिंग डे की, जो कि 15 अक्टूबर को ऑब्जर्व करा जाता है। ठीक है, और इस साल 2023 में हमने सिक्सटीन्थ एडिशन ऑब्जर्व किया है ग्लोबल हैंड वॉशिंग डे का। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं स्टेट न्यूज के बारे में, और हम बात कर रहे हैं ओडिशा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक जी के द्वारा लाकमी स्कीम को भी लॉन्च किया गया है, LACMI। अब देखो ये जो स्कीम है ना, बेसिकली क्या है कि आपका ओडिशा स्टेट के अंदर ही जो आपका ट्रांसपोर्ट है ना, मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट है, उसको अफोर्डेबल बनाने के लिए लोगों के लिए एंड अलग अलग एरिया, क्योंकि अगर ट्रांसपोर्ट अच्छा होगा तो लोग एक जगह से दूसरी जगह ईजिली ट्रैवल कर पाएंगे। तो आपके पब्लिक ट्रांसपोर्ट को ईजी बनाने के लिए, पब्लिक ट्रांसपोर्ट को अफोर्डेबल बनाने के लिए एंड बस सर्विसेज को लॉन्च की गई हैं यहाँ पे काफ़ी सारी इन ओडिशा। ठीक है, तो ये है आपकी लखामी स्कीम, लाखमी स्कीम। ये कहाँ पर लॉन्च की गई? मलकानगिरी डिस्ट्रिक्ट में इसको लॉन्च किया गया था ओडिशा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक जी के द्वारा। ठीक है, एम क्या है इसका? Reliable and affordable public transport provide कराने के लिए, जिसमें हम बस की बात कर रहे हैं, खासकर रूरल एरियाज में इसका काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा। इसी की बात करें, इसका एम क्या रहेगा? ग्राम पंचायत को कनेक्ट करना विद भुवनेश्वर। एंड ये जो प्रोजेक्ट है is implemented in Odisha with a budget of 3178 crore rupees. Next तीन साल के लिए यहाँ पे इतना पैसा खर्च किया जाएगा। सिक्स ट्राइबल डोमिनेटेड एरियाज को यहाँ पे कनेक्ट कराया जाएगा और पहले फेज में छत्तीस बसेस को यहाँ पे डिप्लॉय किया जाएगा। ठीक है, मार्क करके चलेंगे। फिर इसी के साथ साथ याद रखेंगे नवीन पटनायक जी के द्वारा एक और स्कीम लॉन्च करी गई है जो कि है अम्मा ओडिशा नाबिन ओडिशा। अम्मा ओडिशा नाबिन ओडिशा, ये भी स्कीम लॉन्च की गई है। इसका एम क्या है कि जो रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर है ना उसको डेवलप करना, जो आपके टेम्पल्स हैं यहाँ पर, जो आपके जगन्नाथ कल्चर है अक्रॉस, उसको यहाँ पे बढ़ावा देने की बात की गई इन द पंचायत एरियाज। तो यहाँ पर देखा गया कि हर पंचायत को 50 लाख रुपए यहाँ पे प्रोवाइड कराए जाएंगे ताकि जो भी आपकी वर्शिपिंग प्लेसेस हैं उनको अपग्रेड कराया जा सके, हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको और बेटर करा जा सके, right. And digital access provide कराने के लिए इन दोज एरियाज ऑल्सो 50 लाख रुपए पर ग्राम पंचायत यहाँ पे प्रोवाइड कराए जाएंगे बाय अम्मा ओडिशा नाबिन ओडिशा स्कीम के अंदर। तो ये दो चीज़ याद रखनी है, लैक्मे स्कीम एंड अम्मा ओडिशा नाबिन ओडिशा, जो कि ओडिशा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक जी के द्वारा यहाँ पर लॉन्च की गई।
नेक्स्ट पे आते हैं फिर, नेक्स्ट है सेबर बैंक। ये रशियन बैंक है और ये वो पहला रशियन बैंक बना जिन्होंने अभी रजिस्टर कराया सेबी के साथ as the foreign portfolio investor, right. इन्होंने category one port, foreign portfolio investor licence के लिए यहाँ पे अभी रजिस्टर करा है। इससे क्या होगा कि इंडिया की जो भी इक्विटीज होती हैं, राइट, जो भी शेयर्स होते हैं, म्यूचुअल फंड्स होते हैं, बॉन्ड्स होते हैं, डेरिवेटिव्स होते हैं, राइट, उनमें ये आपका बैंक इन्वेस्ट कर सकेगा। और याद रखेंगे ये रशिया का ऐसा पांचवा इंस्टीट्यूट बन गया जिन्होंने यहाँ पे ज्वाइन किया, पांचवा इंस्टीट्यूशन या ऑर्गेनाइजेशन कह लो, और पहला बैंक बनाया, ठीक है। इससे पहले अगर हम देखें तो जो नॉन बैंक हैं वो कौन कौन से हैं, Alpha Capital Management, First Asset Management, Igor Noskov and Vsevolod Rozanov, right. ये आपके चार नॉन बैंक इंस्टीट्यूशंस हैं जो कि एज अ एफपीआई वर्क कर रहे थे इंडिया में, लेकिन अभी कैटेगरी वन लाइसेंस जिस बैंक को मिल गया और वो पहला बैंक बन गया रशियन बैंक जो कि एज अ एफपीआई इंडिया में वर्क करेगा, वो है सेबर बैंक। न्यू दिल्ली में इसका ऑलरेडी यहाँ पर एक ब्रांच थी, 2010 में सेटअप कर दी गई थी, राइट, याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं।
नेक्स्ट आ जाते हैं, अभी बात करते हैं, हम जानते हैं ईरान में प्रोटेस्ट हो रहे थे कि जो हिजाब को लेके वीमेन्स के, तो यहाँ पर एक वीमेन का नाम याद रखेंगे जीना मासा आमिनी। ये आप पिक्चर में देख सकते हैं, 22 साल की हैं ये Iranian women, Kurdish Iranian women. इनको सितंबर 2022 में अरेस्ट करा गया था, लेकिन अरेस्ट होने के 3 दिन बाद ही इनका डेथ हो गई। तो ये काफ़ी एक शौक की तरह गया एंड काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट हमें ईरान में देखने को मिले, जिसके रिलेटेड हमने देखा कि एक काफ़ी मैसिव वीमेन लेड प्रोटेस्ट हुआ ईरान में। तो इसी को ध्यान में रखते हुए यहाँ पे एक स्लोगन दिया गया वीमेन लाइफ फ्रीडम, ताकि जो ईरानियन वीमेन है मूवमेंट उसको आगे बढ़ाया जा सके एंड हिजाब लॉ के अगेंस्ट इन्होंने काफ़ी प्रोटेस्ट हमें यहाँ देखने को मिला था, करेक्ट। तो बेसिकली हम बोलें तो जो ये इनकी डेथ हुई इसने काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से बोलें तो आग में चिंग, चिंगारी में आग लग गई थी यहाँ से, राइट।
तो अब इससे क्या हुआ कि ये बेसिकली क्या दर्शाता है कि हम ह्यूमन राइट्स के लिए वर्क कर रहे थे। ये जो वीमेन ने प्रोटेस्ट किया, इन्होंने अपने राइट्स के लिए यहाँ पे प्रोटेस्ट किया, करेक्ट, अपने एक फ्रीडम ऑफ स्पीच के लिए यहाँ पे प्रोटेस्ट किया, ये अपने ऑनर के लिए डिफेंड कर रहे थे, अपने ह्यूमन राइट्स के लिए यहाँ पे ये लड़ रही थी ये वीमेन सारी, करेक्ट। तो इसी को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर अभी इन जीना माशा आमिनी एंड जो वीमेन प्रोटेस्टर्स थे ईरान की, उनको यहाँ पर शाखरोव प्राइज से सम्मानित किया गया। शाखरोव प्राइज, ये शाखरोव प्राइज कब इस्टेब्लिश किया गया था? 1988 में इस्टेब्लिश किया गया था। एंड ये किसी इंडिविजुअल या ग्रुप को दिया जाता है जो कि अपने ह्यूमन राइट्स को डिफेंड कर रहे हो या अपने ह्यूमन राइट्स के लिए वर्क कर रहे हो, करेक्ट। तो मार्क करके चलेंगे, शाखरोव प्राइज से सम्मानित किया जाता है इनको। फिर यहीं पर इनको 50,000 यूरो से भी सम्मानित किया गया। अपार्ट फ्रॉम दिस अगर पूछा जाए कि वो पहले व्यक्ति कौन थे जिनको आपके शाखरोव प्राइज से सम्मानित किया गया था, तो 1988 में नेल्सन मंडेला को सम्मानित किया गया था शाखरोव प्राइज से, क्योंकि ये भी अपार्थाइड के सिस्ट-, अपार्थाइड सिस्टम के खिलाफ वहां पर वर्क कर रहे थे, करेक्ट। तो मार्क करके चलेंगे कौन? जीना माशा आमिनी, इनको यूरोप के ह्यू-, टॉप ह्यूमन राइट प्राइज से सम्मानित किया गया। और यह भी पूछा जा सकता है कि यूरोप का टॉप ह्यूमन राइट प्राइज का नाम क्या है, अवार्ड का नाम क्या है, वो है शाखरोव प्राइज, ठीक है। चलिए तो दोस्तों ये था हमारा आज का सेशन, आई होप आपको पसंद आया। आज हमने third week of October month as well as उसके अलावा काफ़ी पुराने current affairs भी रिवाइज करे, आपके एग्जाम के लिए बहुत बेनिफिशियल रहेंगे। So that's all for the day, thank you and have a nice day.
That's all for the day friends. I hope you enjoyed the session and you can follow us on the YouTube channel as well as apart from YouTube channel you can go and follow us at AffairsCloud Telegram channel. And if you have any queries related to the content or the of courses offered to you or the payment which you did on the application, you can contact us on the number provided, that is 7677333862. Apart from this friends, you can follow us on the Facebook as well as on Instagram handle, that is affairscloud underscore official.
In the end friends, if you use a code that is Vikas10, you will be getting an additional extra 10% discount by using this code Vikas10. Also, if you have any problem regarding the course purchase, any problem regarding to our application, you can contact us on the mobile number, that is 9677333862. And if you want to mail us, you can also mail us on support at the rate of affairscloud.com, and I assure you that our representative from us will be contacting you soon and resolving your issue.